हाई फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे गुलाब जामौन हमने इसके लिए यहाँ पर रेडिमेट पैकेट यूज़ किया है गुवर्धन का यह 200 ग्राम का पैकेट है आईए देखते हैं इस रेडिमेट पैकेट से हम घर पर गुलाब जामौन कैसे बनाते है करल दो हमाशन है कि हमने जो ग्लाब जामुन का पाउडर था जो उसका बेस आटा वह हमने एक बाउल में निकाल लिये हैं अभी हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूद दाल कर इसे अच्छी तरह से गुन लेते हैं कि अच्छी तरह जचड़ाउ। यह देखिए हमने आटिक अच्छी तरह से गुन लिये हैं अभी हम इसे ढग कर 15-20 मिनट रस्ट पर लग देते हैं अभी हम चेक कर लेते हैं मिक्चर अच्छे से सेट हो गया है क्या नहीं यह देखिए मिक्चर अच्छे से सेट हो चुका है अभी हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे यह देखिए अभी यह अच्छे से रेडी हो चुका है अभी हम इसके छटे छटे बॉल बना लेते हैं सबसे पहले हम थोड़ा से यह लेते हैं हाथ के ओपर पहले हम थोड़ा घी लगा लेंगे और फिर इस तरह से हम इसे राउंड शेफ दे देंगे द्यान रखे के राउंड शेफ देते वक्ट इसके अंदर यह देखिए ऐसा राउंड शेफ देंगे हम थोड़ा से हाथ में गी लगा कर यह देखिए इस तरह से रेडी होगे अभी हम सारे पीशी इस तरह से रेडी करते हैं यह देखिए, सारे गुलाब जामुन के बॉल बना के रडी हो चुका है, अभी हम इसे डिप फ्राइ करते हैं, हमने यह आपर गुलाब जामुन का 200 ग्राम का पैकेट लिए है, तो उससाब से हम चाशनी बनाते हैं, उसके लिए अभी हमने, मिनिममम हाफ लिटर पानी लिए ह अभी हम इसमें चीनी आइड करते हैं, चीनी भी हमने लगबग 400 ग्राम लिए हैं, इसमें थोड़ा से एक चौताई चमाच हम इलाजची पाउडर दालेंगे और केसर दालेंगे, यह लिजे, चाशनी अच्छे से रेडी हो चुकी है, तेल को अच्छी तरह से गरम होने देते हैं, तेल अच्छी तरह से गरम हो चुका है, अभी हम इसमें एक एक करके इसके अंगर ग्लाब जामन के रॉल जलते हैं, हमें इसे धीमी गैस पर ही करना है और लाइट ब्राउन होने तक ही करना है, हम इसे जैसा डिप फ्राइ करके निकाले वैसे ही चाशने में डाल देना है इसे, अभी इसी तरह से अभी हम सब करते हैं, यह लीजिए फ्रेंड्स गुलाब जामन रेड़ी है, आप भी इसे ज़रूर ट्राइ करिए और आपके कमेंट हमारे यूटूब चैनल खाना पकाना पर ज़रूर भेजिए, थैंक यू, हुआ ंजालुब तर हुआ झालुब चैनल तरू। झाल झाल